तो पिछले Part में हमने देखा था कि नाइली और शियाओयू दोनों ही उस टॉम के अंदर घूम रहे थे। वहाँ बहुत अंधेरा था, लेकिन फिर उन पर रॉक मॉन्स्टर अटैक कर देता है और उस रॉक मॉन्स्टर को हराने के बाद जब वो पोर्टल में एंट्री करते हैं तो वो उस जगह के हार्ट में पहुंच जाते हैं। अब इस Part की स्टार्टिंग भी पिछले Part के आगे से ही होती है। तो हम देखते हैं कि वो दोनों उस जगह पर पहुंच चुके थे और सामने उस हार्ट को देखकर शियाओयू कह रहा था कि ये जगह तो सब God लेवल की लग रही है। इसके बाद हम देखते हैं कि सामने जो हार्ट था उसकी आंखें थी और चेहरा भी था, पर वो हार्ट जैसे ही नाइली और शियाओयू को वहाँ देखता है तुरंत अटैक करना चालू कर देता है। उसके अटैक से शियाओयू और नाइली दोनों ही बच जाते हैं, पर अब शियाओयू का पूरा फोकस उस हार्ट पर लटके उन बीन्स की तरफ जाता है। उसे पता चल गया था कि इनके अंदर इंसान है और ये हार्ट उन सभी की पावर ऑब्जर्व कर अपनी पावर बढ़ा रहा है। साथ ही जब शियाओयू की तरफ वो बेल अटैक करती है तो वो नोटिस करता है कि उन पर एक ग्रीन लाइट है, तो वो ये भी समझ जाता है कि ये हार्ट लॉ ऑफ डेथ की पावर का यूज कर रहा है, इसलिए अब वो नाइली को भी थोड़ा संभल कर रहने को कहता है। यहाँ पर नाइली ऑलरेडी उन बेल पर अटैक करने लगा था और वो एक के बाद एक सभी बेल को काटते जा रहा था। अब नाइली शियाओयू से कहता है कि मैं इन्हें रोक कर रखता हूँ जब तक तुम सभी लोगों को बचा लो। और अब इतना कहकर नाइली और ज्यादा रफ्तार से उन बैल को काटने लगता है। साथ ही दूसरी तरफ अभी कई बीन्स शियाओयू की तरफ अटैक कर रही थी। अब शियाओयू भी उनसे बचने की कोशिश कर रहा था, साथ ही उसने नाइली की बात भी सुन ली थी, इसलिए अब वो वहाँ अपनी तलवार समन करता है। अब इसके बाद उसका मेन फोकस उन बीन्स पर था जिसमें कुछ लोग कैद हैं। उसके बाद अब वो उन बीन्स पर अटैक करता है। वो अटैक के लिए एक ऐसा पॉइंट चुनता है जहां से किसी भी आदमी को कोई चोट ना लगे। वैसे उसकी कैलकुलेशन बिल्कुल सही थी क्योंकि एक भी आदमी को उस वजह से चोट नहीं लगी थी। अब वो सभी बाहर तो आ गए थे पर अभी भी वो थोड़े डरे हुए थे। अब इसके बाद हम देखते हैं कि उन लोगों के चले जाने से उस हार्ट को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, बल्कि वो तो जोर जोर से हंसने लगता है। और इसके बाद वो फुल पावर से एक बार फिर लॉ पावर से कनेक्टेड अपनी बेल से शियाओयू की तरफ अटैक करता है। अब शियाओयू अटैक को रोकने के लिए कुछ भी करे इसके पहले ही नाइली वहां पर आ जाता है और सीधे ही उन सभी बैलों को काट देता है। इसके बाद वो उस हार्ट को फिर से अटैक करने का मौका नहीं देता और तुरंत ही अपने दोनों लॉ की पावर से एक साथ उस हार्ट पर अटैक कर देता है। लेकिन वो हार्ट भी कुछ कम ताकतवर नहीं था, वो भी अपनी लॉ ऑफ डेथ की पावर को यूज कर कर नाइली की उन दोनों लॉ की पावर को रोक लेता है। मगर अब वो भी इस चीज को लेकर बहुत शौक था, नाइली के पास दो लॉ की पावर कैसे है, मगर अभी भी वो ज्यादा चिंता नहीं करता और कहता है कि तुम मुझे हरा ही नहीं सकते क्योंकि तुम अभी तक सब God लेवल तक भी नहीं पहुंचे हो, लेकिन मुझे पता है कि तुम्हारे साथ फाइट में मुझे बहुत मजा आने वाला है और वैसे भी मैं अभी अब तो देखूं कि आखिर तुम दो लोगों की पावर को एक साथ कैसे हैंडल कर पाते हो। अब वो हार्ट नाइली की तरफ लॉ ऑफ डेथ की पावर से अटैक कर रहा था, जिससे नाइली अपनी पूरी पावर लगाकर रोकने की कोशिश कर रहा था, लेकिन फिर भी वो पीछे खिसकते जाता है। वो सोचता है कि ये पावर मेरी पावर से दस गुना ज्यादा है। अब इसके बाद अचानक से हमें अलग जगह देखने को मिलती है। दरअसल ये जगह उस God ऑफ डेथ ने क्रिएट की है। अब वो यहाँ नाइली को भी कैद करना चाहता था जैसे उसने बाकी सभी लोगों को किया था।
यहाँ वो अपनी लॉ ऑफ डेथ की पावर से नाइली को कवर करने की कोशिश करता है। अब नाइली को समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो करे क्या, क्योंकि वो बिल्कुल भी खुद को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था और अपना कोई भी अटैक उस पर नहीं कर पा रहा था। इस वजह से धीरे धीरे वो पूरा उस लॉ ऑफ डेथ के फोग में खोने लगता है। लेकिन तभी वहाँ एक डिवाइन ट्री फॉर्म होती है। वो ट्री बहुत बड़ा था, उसने लॉ ऑफ डेथ की फोग को पूरी तरह से हटा दिया था। अब इसके बाद वो हार्ट मतलब कि God ऑफ डेथ ये देखकर बहुत शौक लग रहा था। अब वो नाइली से पूछता है कि आखिर ये क्या है और मेरी लॉ पावर कहाँ चली गई। तो इस पर नाइली उसे कहता है कि तुम्हारी पावर अब एब्जॉर्ब हो चुकी है। साथ ही हम देखते हैं कि नाइली आसपास की एनर्जी भी एब्जॉर्ब कर चुका था। अब नाइली की बात सुनकर और उस एनर्जी ऑब्जर्व करते देखकर वो बहुत ज्यादा शॉक हो जाता है और फिर नाइली अपनी एनर्जी रिलीज करता है, जिसकी वजह से वहाँ पर बहुत सारी एनर्जी सर्कुलेट होती है। तो वो इतनी पावरफुल थी कि God ऑफ डेथ भी उसे सहन नहीं कर पा रहा था। अब हम देखते हैं कि नाइली फिर एक बार अपनी एनर्जी रिलीज करता है, जिसकी वजह से वो सभी लोग आजाद हो जाते हैं जो कि God ऑफ डेथ के कब्जे में थे। दूसरी तरफ नाइली को ऐसा करते देख शियाओ यू भी शॉक था। वो कह रहा था कि नाइली के दोनों लॉज की पावर अब नेक्स्ट स्टेज पर पहुंच चुकी है। इसके बाद वो सभी नीचे गिरे लोग खड़े होते हैं और शियाओ यू को thank you कहने लगते हैं, लेकिन शियाओ यू उन्हें ऐसा करने से मना करता है और कहता है कि अगर तुम्हें thank you कहना भी है तो नाइली को कहो। अब उसकी ये बात सुनकर वो लोग नाइली की तरफ देखते हैं और उनमें से एक आदमी ये नोटिस करता है कि नाइली तो दो तरीके के लॉ पावर का यूज कर रहा है। ये चीज से वो सब शॉक हो जाते हैं और एक कहता है कि ये लड़का तो दो तरीके के लॉ पावर का यूज ये कैसे यूज कर पा रहा है और आखिर ये लड़का है कौन। अब हम देखते हैं कि नाइली के पावर ऑब्जर्व करने के बाद God ऑफ डेथ गुस्सा हो जाते हैं। दूसरी तरफ नाइली मन में सोच रहा था कि मैंने अब लॉ ऑफ डेथ को भी पा लिया है। God ऑफ डेथ गुस्सा होकर कहता है कि तुम्हारी ऐसा करने की हिम्मत कैसे हुई, अब तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता। और इतना कहते ही वो नाइली पर अटैक कर देता है। लेकिन हम देखते हैं कि नाइली का बैरियर उस अटैक को रोक देता है, जिससे नाइली को कोई भी चोट नहीं लगती। इसके बाद नाइली उससे कहता है कि मुझे पता है कि God ऑफ डेथ सिर्फ एक लॉ की स्पिरिट है, तो अब मैं अगर इस लॉ को ही खत्म कर दूं तो तुम क्या ही कर लोगे। और इतना कहकर नाइली उसकी लॉ की पावर को उसी के ऊपर अटैक करता है। इससे God ऑफ डेथ के हार्ट को बहुत चोट आती है। इसके बाद नाइली उससे पूछता है कि तुम मुझसे डर गए क्या। इसके बाद हम देखते हैं कि वहाँ पर दो जॉइंट हैंड सामने आ जाते हैं। वो नाइली पर अटैक करने वाले थे मगर नाइली हट नहीं रहा था। वो बाकी लोग उसे देखकर कहते हैं कि ये लड़का वहाँ खड़े होकर क्या कर रहा है, अगर वो वहीं खड़ा रहा तो इससे उसे बहुत चोट आ सकती है। वैसे उन्हें इस बात की ज्यादा चिंता थी कि अगर नाइली मर गया तो उन्हें यहाँ से कौन निकालेगा। इसके बाद शियाओ यू भी नाइली को हटने के लिए कहता है, लेकिन नाइली वहाँ से हट नहीं रहा था। उसके मन में न जाने अभी कौन सी बात चल रही थी। लेकिन अब इसी के साथ ये Part यहीं पे खत्म हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर देना और शेयर कर देना। अब मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys and take care.